एक आठ साल का लड़का गर्मी के छुट्टियों में अपने दादा जी की पास घूमने आया एक दिन वो बड़ा खुश था उचलते कूते वो दादा जी की पास पहुचा और बड़े गर्व से बोला जब मैं बड़ा होंगा तब मैं बहुत सफल आदमी बनूँगा क्या आप मुझे सफल होने के कुछ टिप्स दे सकते हैं दादा जी ने हां में सिर हिला दिया और बिना कुछ कहे लड़के का हाथ पकड़ा और उसे गरीब की पोच्छाला में ले गए वहां जाकर दादा जी ने दो छोटे छोटे पोधे खरीदे और घर वापस आ गए वापस लोटकर उन्होंने एक पोधा घर के बाहर लगा दिया और दूसरा पोधा गमले में लगा कर घर के अंदर रख दिया क्या लगता है तुम्हें? इन दोनों पोधों मेंसे बविश्य में कौन सा पोधा अधिक सफल होगा? दादा जी ने लड़के से पूछा लड़के कुछ शणों तक सोचता रहा फिर बोला घर के अंदर वाला पोधा जाधा सफल होगा क्योंकि वो हर एक खत्रे से सुरक्ष थे जबकि वाले पोधे को तेजदू, आंदी, पानी और जानवरों से भी खत्रा है दादा जी बोले चलो देखते हैं आगे क्या होता है और वो अकबार उठा कर पढ़ने लगी कुछ दिन बाद छुटियां खत्म हो गए और वो लड़का वापस अपने शहर चला गया इस बीच दादा जी दोनों पौधों पर बराबर ध्यान देते रहे और समय बीत इता गया तीन-चार साल बाद एक बार फिर वो अपने पैरंट्स के साथ गांग घुमने आया और अपने दादा जी को देखते ही बोला दादा जी पिछली बार मैं आपसे सक्सेस्फुल होने के कुछ टिप्स मांगे थे पर आपने तो कुछ बताया ही नहीं पर इस बार आपको जरूर बताना होगा दादा जी मुश्कुर आये और उस लड़के को उस जगर ले गए जहां उन्होंने गमले में पौधा लगाया था अब वह पौधा एक खुबसूरत पेड़ में बदल चुका था लड़का बोला देखा दादा जी मैंने कहा था ना कि ये वाला पौधा ज़्यादा सफल होगा अरे पहले बाहर वाले पौधे का हाल भी तो देख लो और ये कहते हुए दादा जी लड़के को बाहर ले गए बाहर एक विशाल रक्ष गर्व से खड़ा था उसकी शाखाएं दूर दूर तक फैली थी और उसकी छाओं में खड़े रागी आराम से बाते कर रहे थे अब बताओ कौन सा पौधा ज़्यादा सफल हुआ दादा जी ने पूचा बाहर वाला दादा जी लेकिन ये कैसे संभव है बाहर तो उसे न जाने कितने खत्रों का सामना करना पड़ा होगा फिर भे लड़का अशरे से बोला दादा जी मुस्कुराए और बोले हाँ लेकिन चैलेंज इस फेस करने के अपने रिवोर्ड्स भी तो है बाहर वाले पेड के पास आजाद ही थी वो अपनी चैड़ें जितनी चाहे उतनी फेला ले अपनी शाखाओं से आसमान को छूले बेटे इस बात को याद रखो और तुम जो भी करोगे उसमें सफल होगे अगर तुम जीवन भर सेफ उप्सन चूज करोगे तो तुम कभी उतना ग्रोव नहीं कर पाओगे जितनी तुमारी शमता है लेकिन अगर तुम तमाम खत्रों के बावजूत इस दुनिया का सामना करने के लिए तैयार रहते हो तो तुमारे लिए कोई भी लक्ष हासल करना असमभब नहीं लड़के ने लंब भी गहरी सांस ली और उस विसाल रक्ष की तरफ देखने लगा वो दादा जी की बात समझ चुका था आज उसे सफलता का एक बहुत बड़ा सबक मिल चुका था तो दोस्तों भगवान ने हमें एक मीनिंगफुल लाइफ चीनी के लिए बनाया है बट अनफोर्चनटली अधिकतर लोग डरडर के जीते हैं और कभी भी अपने फुल पोटेंशल को रेलाइज नहीं कर पाते इस बिकार के डर को पीछे छोड़े ना जिन्दगी जीने का असली मज़ा तभी है जिब आप वो सब कुछ कर पाएं जो आप कुछ करना चाते वरना दो वक्त की रोटी का जुगार तो कोई भी कर सकता है